शिव पुराण के अनुसार तुरितायोग में भगवान शिराम के साहयता करने और दुस्टों का नाश करने के लिए भगवान शिव ने वाना जाती में हनुमान के रूप में अफ्तार लिया था सुन्दर कांड में रमायन के कुछ ऐसे कान्यों का वर्णन मिलता है जहां पर हनुमान जी का पराकरम और भी जादा दर्शाया गया है हनुमान जी के पास आलोकिक शक्तिया हैं वो अश्च सिधी और नौन इदी के दादा हैं और वो स्वेम ईश्वर का अंच है और ईश्वर के बाद यदि कोई शक्ती है तो वो है पवन पुत्र बजरंग बली शिरी राम की सहायता करते हुए और भक्ति योग को बढ़ाते हुए हनुमान जी ने धर्मस्थापना एवं रक्षा हेतु बहुत से कारे किये उन्होंने बहुत से असरों का विनाश किया और आज हम रमायन से एक ऐसे किस्से को लेकर आए हैं जो बहुत कम लोग जानते हैं मेगना जैसे बड़े योधा को भी हनुमान जी की शक्ति और पराकरम के आगे लोही के चने चबाने पड़े लेकिन इस कथा को अरम करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इससे सब्सक्राइब और बेल ऐकन को प्रेस करना ना भोले और बोले चै बजरंग ब लंका पहली बार पहुचे और सब कुछ तहस नैस करने लगे और उन्होंने लंका के दहन का आरम कर दिया इसी बीच बजरंग बली ने रावण के कई योधाओं को वीरगती प्रदान की रावण को यह सुनकर बहुत क्रोध आया उसने साथ मंतरी पुत्रों को और पांच ब संख्य राक्षसों के विशाल सेना को लेकर अशोक वाठिका की ओर चल पड़े शत्रु सेना को आते देख पवन पुत्र बजरंग बली ने किट किटा कर बड़ी भ्यंकर गर्जना की इस घंगोर गर्जन को सुनते ही अनेकों सैनेक तो भैसे मुर्चित हो गए और प्रित् सेना को इस प्रकार प्लायन करते देख मंत्री फुत्रण हनमान जी पर बाणों की बोचार आरम कर दी बाणों के आघात से बचने के लिए हनमान जी अकाश में उड़ने लगे और शत्रों को ब्रहमित करने लगे अकाश में उड़ते बजरंग बली पर राक्ष सेना नायक ठीक से लक्षन ही साथ पा रहे थे इसके पशाद्व बहंकर गर्जना करते हुए राक्षस दल पर वजर की भादी टूट पड़े कुछ को नोन वरक्षों से मार मार कर धाराशाई कर दिया तो वही कुछ को लाद खूसों तीक्षन नखों तता दातों से शत्विक्षत कर डाला इस प्रकार बजरंग बली ने जब साथ मंतरी पुत्रों को यमलोक पहुचा दिया तो विरुपाक्ष, यूपाक्ष, दुर्धर्ष, प्रघर्ष और भासकर नामाक पांचों नायक तीक्षन बाणों से बजरंग बली पर आक्रमन करने लगे जब दुर्धर्ष ने एक साथ पांच विशले बाण छोड़ कर उनके मस्ता को घायल कर दिया तो वे भेंकर गजना करते हुए अकाश में उड़े दुर्धर्ष भी उनका नुसरन करता हुआ अकाश में उड़ा और वहीं सुन पर बाणों की वर्शा करने लगा यह देख कर दाद किटकिटाते हुए पवन पुत्र दुर्धर्ष के ऊपर कूद पड़े इस आप्रतियाच दागात को ना सह पाने के कारण वे तीवर वेक से प्रित्वी पर गिर पड़ा उसका सरफट गया और वे मर गया दुर्धर्ष को इस प्रकार मार कर हनमानेक साको का विरक्ष उखाड कर ऐसी भेंकर मार काड मचाई कि वे चारो नायक भी अपनी सेनाओं से धाराशाई हो गए कुछ राक्षस अपने प्रांड बचा कर पेताहाशा दोड़ते वे रावण के दरबार में पहुँच गए और वहाँ जाकर उसे सब योधाओं के मारे जाने का समाचार दिया जब रावण नेग अकेले वानर के द्वारा इतने पराकरमी नायको तथा विशाल सेना के विनाश का समाचार सुना तो उसे बड़ा शर्य हुआ और वे क्रोधित हो उठा उसने अपने वीर पुत्र अक्षे कुमार के विशाल सेना के साथ अशोक वाटिका में भीजा अक्षे कुमार ने हन्मान को दूर से देखते ही उन पर आकरमन कर दिया अफसर पाकर जब अंजनी पुत्र ने उसके समस्तर अशो ससरो को चीन कर तोड डाला तो अक्षे कुमार उनसे मलियूत करने के लिए भिड़ गया परंतु वह हनमान से पार ना पा सका हनमान जी ने उसे प्रिथ्वी पर इस प्रकार उठा लिया जिस प्रकार गरुण सर को ठा लेता है फिर दोनों हातों से बल लगा कर मसल डाला जिससे उसके हेड़िया पसलिया तूट गई और वह चितकार करता हुआ यमलोग चला गया और जब रावन अपने प्यारे पुत्र अक्षे कुमार की मिर्त्यू का समाचार सुना तो उसे बहुत दुख हुआ उसके एक रोध का अंत ना रहा उसने अत्यंत कुपित होकर अपने पराकरमी पुत्र मेगनाद का बुलाकर कहा हे मेगनाद तुमने घोर तपस्तिया करके भ्रह्मा से जो अमोग अस्र प्राप्त किये हैं उनके उप्योग का समय आ गया है जाकर उस्वानर को मृत्यू दंड दो उसने तुम्हारे वीरभाई और बहुत से राक्षस योद्धाओं का वद्ध किया है पिताजी की आगया पाकर परम पराकरमी मेगनाद भ्यंकर गर्शना करता हुआ हनमान जिसे युद करने के लिए चला गया जब तौरण द्वार पर बैटे हुए हनमान ने रत पर सवार होकर मेगनाद को अपनी ओर आते देखा तो उन्होंने भ्यंकर गर्शना से उसका स्वागत किया इससे चड़कर मेगनाद ने स्वाण पंक युग तथा वर्श के सटश वेग वाले बाणों से बजरंग बली पर वर्शा कर दी इस बाण वर्शा से बचने के लिए हनमान जी उना आकाश में उड़ गये और पैंतरे बदल बदल कर उसके लक्षे के व्यर्थ करने लगे जब मेगनाद के सारी अमोग असर शस्त्र ब्रस्ट होकर व्यर्थ जाने लगे तो वे भारी चिंता में पढ़ गया फिर कुछ सोच कर उसने हनमान जी को बांधने वाला ब्रहमास्र छोड़ दिया और इससे हनमान जी को बांध लिया हनमान जी के पास अतनी शक्तिया हैं कि उन्होंने चंदरहास और पाशुपतास्र को भी निश्वल कर दिया था और वे चाते तो ब्रहमास्र को भी निश्वल कर दे थे साथ ही आपको ये भी बता दें कि हनमान जी को ये वर्वी प्राप था कि उन पर ब्रहमास्त्र का कोई भी असर नहीं होगा और ब्रहम देव का अदर रखते हुए उन्होंने ब्रहमास्त्र को प्राणाम किया और ब्रहमास्त्र के वार को अपनाया मगर उन पे प्रमास्ट का गहरासर नहीं हुआ और यह देखकर मेगनाद भी हरान रह गया और हनमान के पराक्रम से बहुत प्रभावित हुआ इसके उप्रांत वोने लंकापदी रावण के समक्ष लेकर गया जहां पर हनमान जी की पूँच में आग लगाने की घटी हरकत की गई और बजरंग बली ने अपनी पूँच को इतना विशाल कर लिया कि इस से उन्होंने पूरी लंका में आग लगा दी और सोनी की लंका दहन कर दी रावण की सेना इसके बाद हनमान जी के नाम से ही भैबीत हो उड़ती थी हनमान जी चाहते तो मेगनात का वद्ध कर दे थे और यहां तक की रावण का भी परन्तु धर्म के स्थापना और राम राज्य के लिए ये कर्म केवज शीराम लक्ष्मन के हाथों ही होने थे और बजरंग बली इस बात को समझते थे जब भी शीराम लक्ष्मन पर कोई संकरड आया तो बजरंग बली ने उसे अपने बुद्धी और पराकरम से दूर किया खुद भगवान शीराम ने अगस्थमनी को कहा था कि उन्होंने हनुमान के पराकरम से ही रामण पर विजय प्रात की है तो बोलो जै शीराम, जै बजरंग बली इस कथा में इतना ही अगर आप कोई वीडियो पसंद आई हो, तो इससे लाइक और शेयर करना ना भूले साथ ही हमारे सपोर्ट करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब और बेल एकन को प्रेस करके जिससे कि हम प्रभू के ऐसी कथाएं, जादा से जादा लोगों तक पहुँचा पाएं मिलते हैं आप से अगली वीडियो में और भी अद्पुत कथाओं के साथ, तब तक ये लिए हरियों अग्षियों प्रभू करें, हमारे वीडियों प्रेस प्रभू करें, जादा आदा से जादारी वीडियों थाएं